Hello my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका स्वागत है हमारे YouTube channel E-Consultancy में, जहां आपको मिलती हैं NGOs, business से रिलेटेड सारे लेटेस्ट अपडेट्स एंड सारी सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी। तो आज का जो वीडियो है वो department of empowerment for persons with disabilities के लिए है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक डिपार्टमेंट है, जिसने NGOs के लिए एक अभी अनुदान की स्कीम निकाली हुई है, NGO के लिए ग्रांट निकाली हुई है। जो भी NGOs वर्क करती हैं डिसेबल्ड पर्सन्स के लिए, दिव्यांग लोगों के लिए जो भी कार्य करना चाहते हैं, जो भी NGOs, वो इस स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कौन-कौन सी NGOs एलिजिबल हैं और कौन-कौन सी NGOs अप्लाई कर सकती हैं, किन-किन संस्थाओं के लिए क्या-क्या फंड का प्रोसीजर है। ठीक है, आज के इस वीडियो में आप ये सारी जानकारी जानेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स और सारी योजनाओं के बारे में पता चलता चले। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, जो हमारा department of empowerment for persons with disabilities है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक डिपार्टमेंट है। इसकी जो स्कीम आई है वो awareness generation and publicity scheme है, जो 2014 सितंबर में लॉन्च हुई थी और इसको 2014-15 में ही इसको अमेंड किया गया ताकि ये और सिंपल हो जाए। इसके स्कोप एंड ऑब्जेक्टिव्स को चेंज किया गया ताकि ये सारी NGOs के लिए एलिजिबल हो और सारे जो भी, आ, संस्थाएं हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं डिसेबल्ड पर्सन्स के लिए जो वर्क करते हैं, जो करना चाहते हैं, वो सभी लोग इसमें अप्लाई करवा सकें। तो चलिए इसकी एलिजिबिलिटी को जान लेते हैं। तो दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी बहुत ही सिंपल है। आपकी कोई भी NGO, चाहे वो सोसाइटी हो, ट्रस्ट हो या सेक्शन 8 कंपनी हो, और नीति आयोग में रजिस्टर्ड यानी कि NGO दर्पण में रजिस्टर्ड हो, आप इस प्रोजेक्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो इसका, आ, मेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे कि कोई भी गवर्नमेंट बॉडी या NGO not for profit के लिए जो वर्क करती हो, university, college, school, X Y Z, कोई भी ट्रेनिंग सेंटर, कोई भी वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर, ठीक है, ये सभी लोग इस, आ, प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि जो असिस्टेंस है, जो डिपार्टमेंट की तरफ से फंड प्रोवाइड किया जाएगा, जो शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स हैं यानी कि जो 6 महीने से कम के प्रोजेक्ट्स हैं, उनको दो पार्ट में दिया जाएगा, यानी कि 75% जब आपका अप्रूवल हो जाएगा, देन जब आप वर्क कर लेंगे तो 25% आपको तब दिया जाएगा जब आपका यूसी प्रोवाइड कर देंगे, यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट आप जब प्रोवाइड कर देंगे। देन अगर 6 महीने से ज़्यादा का प्रोजेक्ट है यानी लॉन्ग टर्म का जो प्रोजेक्ट है, उसको 3 बार में डिसबर्स किया जाएगा। पहले 40-40%, देन 20%। 40% आपके अप्रूवल पे मिल जाएगा, 40% जब आप और वर्क कर देंगे, देन 20% जब आपका फाइनल एक्सपेंडिचर और आप वहाँ पे यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवा देंगे। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि जो भी आपकी NGO है, मतलब आप मान लेते हैं आपकी सोसाइटी हो, ट्रस्ट हो, ठीक है, 3 साल पुरानी होने चाहिए। एलिजिबिलिटी में आपके 3 साल की annual reports, audit reports, NGO का पैन कार्ड, नीति आयोग होना चाहिए, ठीक है। तो अगर आप इस NGO की स्कीम में इस ग्रांट के लिए अप्लाई करवाना चाहते हैं तो आप हमें डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं या डिसेबिलिटी अफेयर्स की वेबसाइट पर इसकी सारी डिटेल्स आपको मौजूद हैं, ठीक है। तो अगर आप हमारा मेंबर बनना चाहते हैं, हमारे प्रीमियम मेंबर बनना चाहते हैं, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। और जो भी सरकारी योजनाएं आपकी NGO के लिए आएंगी और CSR फंड्स आएंगे, सो उसके लिए आपको सारा गाइड किया जाएगा और बिना किसी भी चार्ज के आपके लिए वो प्रोजेक्ट सबमिट करवाए जाएंगे, ठीक है। और आपको और भी काफ़ी बेनिफिट्स होंगे अगर आप हमसे जुड़ते हैं। तो वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि मैं आपको ऐसी नई नई नॉलेज बताता रहूं और आपको आपकी NGO के लिए आपको नए नए स्कीम्स के बारे में, गवर्नमेंट की ग्रांट्स के बारे में पता चलता रहे।